आज के वीडियो में हम Solar panel कंप्लीट इंस्टॉलेशन किस तरह किया जाता है समझ लेते हैं। फॉर एग्जांपल आपके पास दो डिफरेंट what के Solar panel है, तो इन Solar panel को आपको किस तरह से कनेक्ट करना होगा, solar inverter का कनेक्शन किस तरह से किया जाता है, Battery का कनेक्शन किस तरह से किया जाता है, और यदि आपके पास धूप का समय है तो उस कंडीशन में जो Battery है वह Solar panel के जरिए चार्ज होती है। फॉर एग्जाम्पल यदि रात का समय हो चुका है और धूप नहीं है तो उस कंडीशन में Battery को चार्ज करने के लिए हमें मेन पावर सप्लाई से कनेक्शन करना होगा। तो किस तरह से मेन पावर सप्लाई का कनेक्शन होगा, किस तरह से हाउस लोड का कनेक्शन किया जाएगा, सब कुछ आज के वीडियो में हम एकदम डिटेल में सीखने वाले हैं। वीडियो काफी इंटरेस्टिंग होने वाला है, आप वीडियो को लास्ट तक जरूर वॉच कीजिए। चलिए सबसे पहले हम समझ लेते हैं, जब भी आप Solar panel इंस्टॉल करते हैं तो सबसे बड़ा कंफ्यूजन होता है, हमारे पास दो Solar panel है तो इन्हें हमें सीरीज में कनेक्ट करना चाहिए या फिर Parallal में कनेक्ट करना चाहिए। फॉर एग्जाम्पल आपके पास दो Solar panel है, ठीक है। सबसे पहले आपके पास जो Solar panel है, ये जो बड़ा वाला Solar panel है, इसका वोल्टेज फॉर एग्जांपल 40 वोल्ट है और इसका जो एम्पेयर है 2.5 एम्पेयर है। और जो हमारे पास छोटा Solar panel है उसका जो वोल्टेज है वो 20 वोल्ट है और इसका जो करंट है वो 1.5 एम्पेयर है। देखिए सबसे सिंपल इसका जो गणित होता है वो होता है, यदि आप दो Solar panel को सीरीज में कनेक्ट कर रहे हैं, फिर से एक बार यदि सीरीज में कनेक्ट कर रहे हैं तो उस कंडीशन में जो आपका करंट रहेगा वो सेम रहेगा। That means current का आपको लॉस होगा, किस तरह से होगा वह भी हम समझेंगे, बट जो वोल्टेज होगा वह ऐड हो जाएगा। फॉर एग्जांपल यहाँ पे जो आपका वोल्टेज है 40 और इसका 20, तो यह वोल्टेज ऐड हो जाएगा यदि आप सीरीज में कनेक्शन करते हैं। बट यदि आप Parallal में कनेक्शन करते हैं तो वोल्टेज का आपको लॉस होगा, वोल्टेज आपका सेम रहेगा बट करंट वहां पर ऐड होगा। चलिए प्रैक्टिकली समझ लेते हैं। फॉर एग्जाम्पल आपने दो पैनलों को सीरीज में कनेक्ट किया, ठीक है, तो यहां पर देखिए जो उसका वोल्टेज रहेगा सीरीज में क्या रहेगा, वोल्टेज ऐड हो जाएगा, बट जो करंट रहेगा वो उन दोनों का एवरेज रहेगा, या जो छोटे पैनल का करंट है वह आपको मिलेगा। देखिए यहां पर आपको दोनों Solar panel का एम्पेयर कितना होना चाहिए, 2.5 और 1.5, बट यहां पर हमें कितना मिल रहा है, ओनली 2 एम्पेयर मिल रहा है। That means यदि आप दो Solar panel को सीरीज में कनेक्ट करते हैं तो वोल्टेज आपका ऐड होता है और करंट वहां पर आपका लॉस होता है। इसके बारे में अभी हम डिटेल में नहीं समझ रहे, जस्ट ओवरव्यू के लिए समझ रहे हैं। यदि आप Parallal कनेक्शन करते हैं तो Parallal कनेक्शन में आपको वोल्टेज का लॉस होता है, जो आपका बड़े वाले पैनल का जो वोल्टेज आ रहा था वही वोल्टेज आपको मिलेगा, बट करंट यहाँ पर ऐड हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर हम Parallal कनेक्शन करने वाले हैं क्योंकि हमें ज्यादा करंट चाहिए, ज्यादा करंट रहेगा तो हमारी Battery फास्ट चार्ज रहेगी, ठीक है। तो इसके लिए हम दोनों पैनल को Parallal कनेक्शन कर रहे हैं। Parallal में करंट ऐड हो जाएगा बट वोल्टेज इसका सेम रहेगा या वोल्टेज का हमें लॉस रहेगा। I hope आपको एक कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ हो। चलिए कनेक्शन किस तरह से किया जाएगा दो Solar panel हमने लगाए और हमने एक solar inverter यहाँ पर लगाया है। यह जो हमने solar inverter लगाया है यह Waaree कंपनी का solar inverter है और Waaree company solar panel की इंडिया की largest solar panel selling company है, जिसका हर एक प्रोडक्ट बेस्ट क्वालिटी का होता है। यदि आपको Solar panel लगवाना है तो आप Waaree कंपनी का ही लगवाइए, क्योंकि Waaree कंपनी में आपको घर बैठे होम इंस्टॉलेशन की सुविधा भी मिल जाती है। अब सबसे बेसिक कॉन्सेप्ट देखिए, यदि आप वहां पर Inverter इंस्टॉल कर रहे हो और यदि वो solar inverter है तो आपको Battery को चार्ज करने के लिए कोई भी चार्ज कंट्रोलर नहीं लगाना है। बट यदि आप वहां जो Inverter इंस्टॉल कर रहे हो वो नॉर्मल Inverter है तो सबसे पहले Solar panel से जो वोल्टेज आ रहा है उस वोल्टेज को मेंटेन करने के लिए आपको सोलर चार्ज कंट्रोलर लगाना होगा। फिर सोलर चार्ज कंट्रोलर के बाद जो सप्लाई रहेगी वो आपकी Battery में जाएगी। बट हमारे पास यह जो Inverter है ये solar inverter है। Solar inverter में आपको कोई भी चार्ज कंट्रोलर नहीं लगाना होता है। फिर से एक बार यदि आप solar inverter लगा रहे हैं तो, तो आप कनेक्शन आसानी से कर सकते हैं। यदि आप नॉर्मल Inverter लगाते तो वहां पर चार्ज कंट्रोलर लगाकर किस तरह से कनेक्शन किया जाता है इसके ऊपर भी हम एक डिटेल वीडियो बना देंगे। अभी हम solar inverter के साथ कनेक्शन समझ रहे हैं। इसके अलावा देखिए, हमें इस Solar panel के जरिए घर के लोड को भी रन करना है। तो ये हमारे पास एक स्विच बोर्ड है और लोड की बात की जाए तो एक वाटर पंप मोटर कनेक्ट किया है, एक फैन कनेक्ट किया है, एक एलईडी कनेक्ट किया है और एक हमने यहाँ पर बल्ब कनेक्ट किया है। और देखिए, जब धूप का समय रहेगा उस कंडीशन में क्या होगा, जो आपके Battery है वो Solar panel के जरिए चार्ज रहेगी। जब शाम का समय हो जाएगा तो वहां पर मेन पावर सप्लाई के जरिए आपको Battery को चार्ज करना होगा। तो यहाँ पर एक एनर्जी मीटर है, ये डिस्ट्रीब्यूशन एमसीबी कनेक्ट किया है और इस स्विच के जरिए हमारा Inverter चार्ज होगा। ठीक, ये थ्री पिन टॉप हमने Inverter चार्जिंग के लिए लगाया है और एक थ्री पिन टॉप हमने यहाँ पर वाटर पंप मोटर के सप्लाई के लिए लगाया है। ठीक है, देखिए Inverter में जितना भी कनेक्शन किया जाता है वो बैक पैनल में किया जाता है। ठीक है, तो ये हमारे पास Inverter का बैक पैनल है। इस बैक पैनल में यहाँ पर आप यदि ध्यान से वॉच करते हैं तो Solar panel का कनेक्शन यहाँ पर करना होता है। Solar panel के जो सप्लाई के वायर होते हैं वह यहाँ पर आते हैं। Solar panel का पॉजिटिव यहाँ लगेगा, नेगेटिव यहाँ लगेगा। यह टर्मिनल आपको Battery के कनेक्शन के लिए दिया जाता है और यह एक कनेक्टर आपको यहाँ पर आपकी Inverter की चार्जिंग के लिए दिया गया है। ठीक, तो यहाँ पर Solar panel के वायर लगेंगे, यहाँ Battery के वायर और यहाँ से Inverter हमारा चार्ज होगा और Inverter का जो आउटपुट रहेगा वह यहाँ से सॉकेट से मिलने वाला है। ठीक है, आई होप आपका कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ हो। चलिए कनेक्शन की बात की जाए तो सबसे पहले हम Parallal Connection कर रहे हैं। दोनों जो Solar panel का पॉजिटिव से पॉजिटिव है इसको हमें ऐड कर लेना है और जो यहाँ पर हमारे पास नेगेटिव से नेगेटिव है, ठीक है, नेगेटिव से नेगेटिव को हमने कनेक्ट कर दिया है। दोनों Solar panel अभी ये Parallal में कनेक्ट हो चुके हैं। ठीक है, अब यहाँ पे जो कॉमन एक पॉजिटिव का वायर मिला है इसे हमारे पास solar inverter में यहाँ पॉजिटिव की पोजीशन पर लगा देना और Solar panel का जो नेगेटिव रहेगा वो यहाँ पर Inverter के नेगेटिव की पोजीशन पर लग जाएगा।
ठीक है, तो अभी हमारे पास Solar panel का कनेक्शन solar inverter में हो चुका है। अब हमें Battery का कनेक्शन करना है, तो Battery पे आप पहले चेक कर लीजिए पॉजिटिव कहाँ लगाना है, नेगेटिव कहाँ लगाना है। आपको पॉजिटिव की जगह पर पॉजिटिव लगाना है, नेगेटिव की जगह पर नेगेटिव लगाना है। ठीक है, तो यहाँ पर सबसे पहले नेगेटिव का एक वायर लिया और इसे Battery में जहाँ नेगेटिव लगाना है वहाँ कनेक्ट कर देना है। पॉजिटिव का एक वायर लेंगे और इसे Battery में पॉजिटिव जहाँ लगाना है वहाँ कनेक्ट कर देना है। देखिए Solar Inverter में Solar panel का कनेक्शन हो चुका है, Battery का कनेक्शन हो चुका है। अब हमें क्या करना है, यहाँ पर देखिए जो हमारे पास मेन एनर्जी मीटर है इसमें इनपुट पावर सप्लाई फेस और न्यूट्रल कनेक्ट होता है। जिस तरह हमारे घरों में कनेक्ट होता है, फेस फर्स्ट टर्मिनल पर कनेक्ट होता है, न्यूट्रल सेकंड टर्मिनल पर कनेक्ट होता है। जो थर्ड टर्मिनल होता है एनर्जी मीटर का, यहाँ से हमें न्यूट्रल मिलता है, जिसे हमने डिस्ट्रीब्यूशन एमसीबी में लगा दिया। ठीक है, लास्ट टर्मिनल से हमें फेज मिलेगा, जिसे हमें डिस्ट्रीब्यूशन एमसीबी में लगा देना है। अब सबसे पहले जो Inverter को चार्ज करने के लिए जो हमने स्विच लगाया है, इसमें मेन पावर सप्लाई का कनेक्शन करना है, ताकि Inverter मेन पावर सप्लाई से भी चार्ज हो सके। ठीक है, तो यहाँ से क्या काम करना है, हमें नेगेटिव को लेना है और इसे सॉकेट में डायरेक्ट कनेक्ट कर देना है। पॉजिटिव को लेना है, सबसे पहले स्विच में कनेक्ट करना है। जैसे स्विच का ऑन किया जाएगा, यहाँ से एक कनेक्टर हमारा सॉकेट में आ जाएगा। सिंपल सा यह कनेक्शन है। चलिए यहाँ से हमारा जो Inverter है वह चार्ज होगा। देखिए यहाँ से ये केबल Inverter में कनेक्ट हो गई है, यहाँ से हमारे Inverter का चार्जिंग सिस्टम काम करेगा। देखिए हमारा Solar System का कंप्लीट बेसिक कनेक्शन हो चुका है। अब इस Solar Inverter के जरिए किस तरह से हाउस लोड का कनेक्शन किया जाएगा समझ लेते हैं। जैसे कि हम जानते हैं जो Inverter होता है उसे जस्ट हम एक फेज वायर ही लेते हैं, ठीक है, क्योंकि जो न्यूट्रल होता है वो देखिए यहाँ से Inverter जो चार्ज हो रहा है तो न्यूट्रल हमारे घर का ही जा रहा है। तो जो न्यूट्रल वायर है यदि आप आपके घर का भी यूज करना चाहे तो भी कर सकते हैं, और यदि आप Solar Inverter से सेपरेट न्यूट्रल लेकर जाना चाहते हैं तो भी ले जा सकते हैं। ठीक है, यदि आपके घर की वायरिंग हो चुकी है तो उसमें न्यूट्रल का कनेक्शन तो ऑलरेडी होगा, यदि नहीं तो फिर आप यहाँ से Solar Inverter से न्यूट्रल भी ले जाइए। यदि आपके घर में ऑलरेडी वायरिंग करके रखी है जो न्यूट्रल है आप वही यूज कर सकते हैं। तो फेज हमने इस Solar Inverter से लिया है और जो न्यूट्रल है उस न्यूट्रल को देखिए यहाँ से हमारे पास जो डिस्ट्रीब्यूशन एमसीबी का आउटपुट है यहीं से सबसे पहले न्यूट्रल हमारा स्विच बोर्ड में आता है और जितने भी लोड हमने कनेक्ट किए हैं सभी लोड में न्यूट्रल जाता है। तो यहीं से न्यूट्रल हमने इस फैन में भी कनेक्ट कर दिया है, यहीं से बल्ब में भी कनेक्ट कर दिया है और यहीं से एलसीडी में भी हमने कनेक्ट कर दिया है। जितने भी आपके घर के लोड होते हैं सभी में न्यूट्रल का कनेक्शन आपको करना होता है। तो इस तरह से हमने न्यूट्रल का कनेक्शन कर लिया है। अब देखिए फेज का कनेक्शन हमें करना है तो स्विच बोर्ड में जितने भी स्विच है सभी स्विच में आपको नीचे की तरफ फिर से एक बार नीचे की तरफ फेस की लूपिंग इस तरह से कर देना है। देखिए चारों स्विच में अभी हमारे पास फेस आ चुका है। सबसे पहले हम इस स्विच और इस सॉकेट का कनेक्शन कर लेते हैं। देखिए सॉकेट में न्यूट्रल ऑलरेडी आ रहा है और इस स्विच में फेस नीचे की तरफ आ रहा है। जैसे स्विच को ऑन किया जाएगा तो फेज यहाँ से इस सॉकेट में आएगा और हमारा सॉकेट का कनेक्शन यहाँ पर हो जाएगा। अब इस सॉकेट से हमें इस वाटर पंप मोटर को रन करना है। तो वाटर पंप मोटर के लिए जो यहाँ पर सप्लाई केबल होती है इसे थ्री पिन टॉप के साथ इस सॉकेट में कनेक्ट कर देना है। तो यहाँ से हमारी वाटर पंप मोटर रन करेगी। अब इस स्विच से हमें क्या काम करना है, इस बल्ब को रन करना है। बल्ब में न्यूट्रल डायरेक्ट आया है। जैसे स्विच को ऑन किया जाएगा तो हमारे बल्ब का कनेक्शन हो जाएगा। इस स्विच से हमें क्या काम करना है, इस एलसीडी का कनेक्शन करना है। जैसे स्विच को ऑन किया जाएगा तो एलसीडी में फेस चला जाएगा और यहाँ से एलसीडी का कनेक्शन हो। अब रही बात फैन कनेक्शन की, तो फैन रेगुलेटर में हमारे पास दो वायर होते हैं, ठीक है, और रेगुलेटर को हमेशा सीरीज में कनेक्ट किया जाता है ताकि फैन की स्पीड कंट्रोल की जा सके। तो रेगुलेटर के एक वायर को, किसी भी एक वायर को लेकर आप स्विच के ऊपर वाले पोजीशन पर कनेक्ट कर दीजिए। नीचे ऑलरेडी फेस कनेक्ट है, जैसे स्विच को ऑन किया जाएगा यहाँ से फेस इस रेगुलेटर में आएगा और रेगुलेटर का जो दूसरा वाला वायर है उसे फैन के हाफ में आपको कनेक्ट कर देना है। तो इस तरह से आपका Solar panel का कंप्लीट इंस्टॉलेशन हो जाएगा, हाउस लोड कनेक्शन हो जाएगा। आई होप आपको कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ हो किस तरह से Solar panel Connection किया जाता है, किस तरह सोलर Inverter कनेक्शन किया जाता है। और यदि दोस्तों आपने इस वीडियो से कुछ नई चीज सीखी हो तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिए। सो आज के लिए इतना ही।